Hello everyone, this side Monika Yadav. Hope you all good. In this video I am going to teach self practice 10D. 10D exercise का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। Complete the table for each triangle by inserting the detail from the figure and verify the Pythagoras theorem is true for each triangle or not. हमें ये वाली टेबल कंप्लीट करनी है इन सभी ट्रायंगल की डिटेल यूज़ करके, ओके। और देखना है कि pythagoras theorem हमारी जो सच है कि नहीं है इन ट्रायंगल के लिए लेकर। फिर उसके बाद बताया गया है कि ए डिनोट करता है इस साइड को, बी डिनोट करता है इस वाली साइड को और सी डिनोट करता है हाइपोटेन्यूज को, ओके, जिसको हम कर्ण बोलते हैं हिंदी में। पहले समझ और लीजिए pythagoras theorem क्या होती है। pythagoras theorem हमारी राइट एंगल ट्रायंगल में होती है। यहाँ पे देखो राइट एंगल ट्रायंगल बना हुआ है, ये राइट एंगल है ना, राइट एंगल के अपोजिट वाले साइड को हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। और जो हाइपोटेन्यूज है वो राइट एंगल की सबसे बड़ी साइड होती है। आप लोग देख भी पा रहे होगे ये राइट एंगल की सबसे बड़ी साइड होती है। और जो ये हमारी दो साइड हैं इनको बोलते हैं लेग्स, ओके। अच्छा, pythagoras theorem में रूल क्या है? देखो हाइपोटेन्यूज को सी बोला गया है, तो हाइपोटेन्यूज स्क्वायर या फिर C square that is equal to A square plus B square, ये हमारी pythagoras theorem होती है। अगर सी स्क्वायर इक्वल है A square plus B square के, तो वो ट्रायंगल हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल होता है। फर्स्ट वाला क्वेश्चन तो मैं इसी फिगर में आपको भर के दिखाती हूँ। देखो सी स्क्वायर, इस वाले में सी स्क्वायर क्या होगा? सी कौन सी साइड है? राइट एंगल के जो अपोजिट साइड है। राइट एंगल के अपोजिट साइड क्या है? फाइव, मतलब फाइव का स्क्वायर क्या होगा? फाइव फाइव जा twenty five, twenty five, okay. A square क्या होगा? ए जो कि नीचे वाली साइड है, ये क्या है? थ्री, थ्री का स्क्वायर क्या होगा? नाइन। और बी स्क्वायर फोर का स्क्वायर क्या होगा? फोर फोर जा सिक्सटीन। आगे दिया हुआ है A square plus B square, A का स्क्वायर कितना आया था? नाइन, और बी का स्क्वायर कितना आया था? सिक्सटीन। दोनों को ऐड किया जाए तो ट्वेंटी फाइव बनता है। और देखो ये सी स्क्वायर के बराबर है। इसी तरह ना इस क्वेश्चन के सभी पार्ट हम करेंगे, ठीक है।
फर्स्ट क्वेश्चन का ए पार्ट तो हम कर चुके हैं, अभी बी पार्ट देखिए, बी पार्ट में क्या दिया हुआ है। सी यहाँ पे क्या है, सी क्या होती है हमारी हाइपोटेन्यूज, जो राइट एंगल के अपोजिट साइड है। तो यहाँ पे सी हमारा टेन है, टेन का स्क्वायर क्या होगा, ten multiply ten that is equal to hundred. पहले में आएगा हमारा हंड्रेड। अच्छा, उसके बाद है ए स्क्वायर, ए क्या होता है हमारा बेस, सिक्स का स्क्वायर क्या होगा भाई, सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे आएगा थर्टी सिक्स। और बी स्क्वायर इस वाले एट का स्क्वायर, एट का स्क्वायर क्या आएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर यहाँ मैंने लिख दिया। अभी लास्ट में क्या है, A square plus B square, A square क्या आया था हमारा थर्टी सिक्स और बी स्क्वायर क्या आया था सिक्सटी फोर। अगर दोनों को ऐड किया जाता है तो हंड्रेड आता है, ये मैंने हंड्रेड यहाँ लिख दिया। क्वेश्चन सी देखिए, क्वेश्चन सी में हाइपोटेन्यूज क्या है, जो ट्रायंगल की सबसे लंबी साइड है या फिर जो राइट एंगल के अपोजिट साइड है। तो यहाँ सबसे बड़ी साइड कौन सी है, ट्वेंटी, ट्वेंटी का square that is equal to four hundred. Twenty को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर हंड्रेड आएगा। ए का स्क्वायर, ए मीन्स बेस, तो ट्वेल्व का square that is equal to one hundred forty four. Twelve को जब ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड फोर्टी फोर आएगा। बी स्क्वायर रह गया, बी स्क्वायर मतलब सिक्सटीन का स्क्वायर, सिक्सटीन का square that is equal to कितना आएगा, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। अभी हम लिख देते हैं सभी को। सी स्क्वायर क्या आया था हमारे पास, फोर हंड्रेड, ये फोर हंड्रेड लिख दिया। A square one hundred forty four, B square क्या आया था, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। और A square plus B square क्या आएगा, इन दोनों को अगर ऐड किया जाए तो क्या आएगा, फोर हंड्रेड, ये फोर हंड्रेड लिख दिया।
अभी डी पार्ट करते हैं इसका हम। सी स्क्वायर, सी स्क्वायर क्या है, सबसे लंबी वाली साइड जो कि है फिफ्टीन। फिफ्टीन का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करो फिफ्टीन से आएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। पहले में हम लिख देते हैं टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। उसके बाद है ए स्क्वायर, बेस नाइन का स्क्वायर क्या आएगा, नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आता है एटी वन, यहाँ पे लिख दिया एटी वन। उसके बाद है बी स्क्वायर, ट्वेल्व को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना है, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या आएगा one hundred forty four, one hundred forty four हमने लिख दिया। अभी क्या निकालना है, A square plus B square, eighty one को प्लस कर दो वन हंड्रेड फोर्टी फोर में, ऐड कीजिए, ऐड करोगे तो क्या आएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव।
सेकेंड क्वेश्चन देखिए, find the length of the hypotenuse in each triangle, all measurement in centimetre. जो हमारा हाइपोटेन्यूज है, मतलब जो यहाँ पे एक्स है, जिसको हिंदी में कर्ण कहते हैं, वो हमें फाइंड आउट करना है। और जो ये मेजरमेंट है ना, ये सेंटीमीटर में है। ओके, तो हमें एक्स पता करना है using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem में क्या होता है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर मतलब एक्स का square that is equal to A square plus B square, eight का स्क्वायर प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर, ठीक है। X square that is equal to eight को एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, सिक्सटी फोर प्लस फिफ्टीन को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, two hundred twenty five. X square that is equal to two hundred eighty nine आया है, यहाँ एक्स स्क्वायर आया है। सिर्फ एक्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, टू हंड्रेड एटी नाइन का अंडर रूट निकालेंगे। आप लोगों को अंडर रूट निकालना आपके टीचर ने सिखा रखा है, अगर नहीं आता होगा तो आप मुझे एक मैसेज डाल देना, मैं अंडर रूट निकालने की एक स्पेशल वीडियो आपको, अ, प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। मैंने यहाँ पे साइड में अंडर रूट निकाल के भी दिखा दिया है।
एक्स इक्वल टू क्या आ गया हमारा, सेवनटीन सेंटीमीटर।
क्वेश्चन टू का बी पार्ट करते हैं, ठीक है। हाइपोटेन्यूज जो कि हमारा एक्स है वो फाइंड आउट करना है हमें। ऊपर लिख दो by using Pythagoras theorem, x square that is equal to nine square plus twelve square. Okay, x square that is equal to nine का नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, एटी वन। ट्वेल्व को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा one hundred forty four. X square that is equal to क्या आ जाएगा, इन दोनों को ऐड कर लीजिए, टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आएगा। अभी हमारे पास एक्स स्क्वायर आया है, अभी हम एक्स निकालेंगे। एक्स इक्वल टू क्या होगा, under root of two hundred twenty five. Under root निकाल लीजिए, इसका अंडर रूट फिफ्टीन आएगा। फिफ्टीन को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। साइड में मैं अंडर रूट निकाल के भी दिखाई देती हूँ आपको। अच्छा, ये जितनी भी लेंथ थी वो सेंटीमीटर में दी हुई थी, इसलिए हम क्या लिख देंगे, x equal to fifteen centimetre. Question two का सी पार्ट करते हैं। ऊपर लिख देंगे by using Pythagoras theorem, x square equal to क्या होगा, ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी वन का स्क्वायर।
X square that is equal to twenty को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हंड्रेड आएगा, प्लस का साइन है तो प्लस का साइन। ट्वेंटी वन को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, four hundred forty one. X square that is equal to eight hundred forty one. अभी हम एक्स निकालेंगे तो क्या करना होगा हमें, एट हंड्रेड फोर्टी वन का अंडर रूट। अच्छा, एट हंड्रेड फोर्टी वन का अंडर रूट निकालेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ट्वेंटी नाइन। और सभी मेजरमेंट सेंटीमीटर में है इसलिए इसके पीछे सेंटीमीटर लगा दो। क्वेश्चन सेकंड का डी पार्ट करते हैं। ऊपर लिख देंगे by using Pythagoras theorem x square that is equal to seven square plus twenty four का square. X square that is equal to कितना आ जाएगा, सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से तो क्या आएगा, forty nine plus twenty four को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर से तो आएगा five hundred seventy six. X square that is equal to इन दोनों को ऐड कर लीजिए तो आएगा six hundred twenty five. X square हमारे पास आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। यहाँ से हम निकालेंगे एक्स, तो हम क्या करेंगे, under root of six hundred twenty five, इसका अंडर रूट निकाल लीजिए। एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, क्योंकि वो ऊपर क्वेश्चन में बताया था ना कि all measurements are in centimetre, that's why x equal to twenty five centimetre हमारा आंसर आएगा।